हे गाइस देखो यहाँ पर आज की रेट में Market में गिरावट देखने को मिला है, कुछ लगभग सर माइक्रोसॉफ्ट के टेक्निकल एरर की वजह से देखने को मिला है। माइक्रोसॉफ्ट जो कंपनी काम करती है उससे रिलेटेड सर एक कंपनी है जो काम करती है सर साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी जो काम कर रही है वो ठीक है, उससे रिलेटेड और भी एक कंपनी है जो सर साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड जो है काम करती है। अब हुआ क्या कि सर ये जो कंपनी काम करते रहती है तो सर कुछ बड़े लेवल पर काम कर रही थी, तो इनके कुछ चीज़ों में सर प्रॉब्लम आ गया सर। तो इनकी वजह से हो क्या रहा था कि जहाँ जहाँ तक कि लगभग आप कोई लैपटॉप चला रहे हो, कोई सिस्टम चला रहे हो ना सर, वो सिस्टम एरर दिखा रहा है और स्क्रीन जो पूरा स्क्रीन है सर वो ब्लू टाइप का हो जा रहा है, ब्लू टाइप का हो जा रहा है। यहाँ तक कि सर लगभग स्टॉक एक्सचेंज से लेकर एयरलाइन तक दिक्कत हुआ सर। एयरलाइन वाले लोगों को सोचो कितना दिक्कत हुआ होगा सर, मतलब फ्लाइट नहीं जा पाया, फ्लाइट अगर मान लेते हैं सर मान लो कि हवा में है तो वहाँ पर सर उनको कम्युनिकेशन ठीक से नहीं हो पाया, कॉन्टैक्ट नहीं हो पा रहा, तो ये भी एक टेंशन वाली बात हो गई सर, उनके लिए बहुत बड़ा दिक्कत हो गई। डिफेंस में टेक्निकल प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिल जाएगा, बहुत सारे टेक्नोलॉजी वाली कंपनी को दिक्कत हुआ, IT company को भी लगभग सर प्रॉब्लम देखने को मिला, तो आज IT stocks में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल जाती है। तो ये माइक्रोसॉफ्ट की वजह से सर कुछ कुछ टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम देखने को मिला है जो कि टेक्निकल है, टेक्नोलॉजी में प्रॉब्लम हुआ है। तो इस गिरावट में पाँच ऐसे मजबूत कंपनी बताने की कोशिश करूंगा जो आपको पता तो है लेकिन सर कुछ लोग बस ध्यान नहीं दे रहे हैं। मजबूत है, अच्छी है, फंडामेंटली स्ट्रांग है कंपनी, गिरावट हुआ है, किस रीज़न से गिरावट हुआ है वो बताऊंगा, किस रीज़न से वो चीज़ें धीरे धीरे ऊपर जा सकती है वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। हम्म और किसके पास कौन सा स्टॉक है आप बताइएगा, नहीं तो सर मुझे पता नहीं चलेगा तो मैं वीडियो बनाऊंगा कैसे गिरते बाजार में, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो सर डिक्सन टेक्नोलॉजी आज के डेट में गिरावट देखने को मिला सर, ये हमारे लिए बैड न्यूज़ है। पूछिए क्यों बैड न्यूज़ है? क्योंकि सर ये स्टॉक पाँच परसेंट गिरा, कम से कम सर तीस परसेंट के आजू बाजू गिरे तब ना खरीदने का मौका मिले सर नीचे से। लोग सर पाँच परसेंट में परेशान है, मैं आपको बोलूँगा पाँच परसेंट में क्या होगा सर, कम से कम तीस परसेंट गिरना चाहिए तब खरीदने का मज़ा आएगा। तो और गिरे ऐसा सोचो आप लोग, ऐसा सोचो कि और गिरे तो और मज़ा आ जाएगा सर यहाँ पर, ठीक है। डिक्सन टेक्नोलॉजी सर कंपनी बहुत बड़े लेवल में काम करती है, मैन्युफैक्चरिंग के लेवल में। सरकार सोच रही है कितना ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार दिया जाए सर, और जितना ज़्यादातर लोगों को रोजगार दिया जाएगा कैसे, मैन्युफैक्चरिंग हब बनाकर सर इंडिया को। कंपनी मोबाइल बनाती है, लैपटॉप बनाती है और बहुत सारी चीज़ें सर आजकल के डेट में एलईडी वगैरह, लाइट वगैरह, टीवी वगैरह बनाना स्टार्ट कर दिया है कंपनी ने। अब तो सर सेमीकंडक्टर की दुनिया में भी कंपनी काम करती है सर, वो भी बड़े लेवल में। बहुत सारी कंपनियों के साथ, टेलीकॉम कंपनियों के साथ भी इसने पार्टनरशिप कर रखा है सर। इसका हर एक गिरावट मैं आपको बोलूँगा लगभग जो है फ्यूचर ब्राइट करके दे सकता है सर, याद रखिएगा, ठीक है। जब भी ये स्टॉक भागता है, यहाँ पर भागा गिरा, फिर यहाँ भागा गिरा, फिर यहाँ भागा, थोड़ा गिरना चाहिए, गिरा तो अच्छा रहेगा, बाकी देखते हैं। उसके बाद sir Angel One, Angel One देखोगे तो सर ये ब्रोकिंग फर्म है जो कि कंपनी बोलती है कि देखो भाई जिस तरीके से सर सेबी ने अपने नए रूल्स एंड रेगुलेशन लाए हैं कि पहले इनको सर लगभग जो है चार सौ पाँच सौ करोड़ का मोटा रकम इनकम होता था सर एक्सचेंज से, स्टॉक एक्सचेंज से, एनएससी से, बीएससी से। लेकिन हुआ क्या कि सर अब जो है सेबी ने ये बंद कर दिया। सेबी ने बोला कि भाई तुम ये धंधा नहीं कर पाओगे जो, क्योंकि ये ठीक नहीं है करके। तो हुआ क्या, ये लोग वॉल्यूम बढ़ाते थे सर और ज़्यादातर लोगों को लाते थे तो इनको पैसे मिलते थे, तो सर इनको वो मोटा पैसा बंद हो गया। अब एंजल वन ने 1500 करोड़ का सर फंड रेज किया है क्यूआईपी के थ्रू, क्यूआईपी के थ्रू सर, जो कि बड़े-बड़े लोगों ने सर यहाँ पर पैसा लगाया है। और हुआ क्या कि ये जो सेबी की तरफ से आया था खबर, इसकी वजह से सर दो क्वार्टर में इनका इंपैक्ट देखने को मिलेगा, जो कि आने वाले दो क्वार्टर में हो जाएगा। लेकिन सर जिन्होंने जो इन्होंने फिफ्टीन हंड्रेड करोड़ रुपए जो इन्होंने रेज किए, इन्होंने बोला कि भाई देखो ये जो पंद्रह सौ करोड़ रुपए हैं, इससे हम नए बिजनेस स्टैब्लिश करेंगे सर, नए बिजनेस सोर्स ऑफ इनकम के ऊपर हम काम करेंगे। जैसे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस के लिए हम काम करेंगे सर, म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम काम करेंगे सर, और भी इसी तरीके से बहुत सारे चीज़ें रिलेटेड है जिसके लिए सर ये कंपनी जो है काम करने की कोशिश कर रही है सर। तो इससे क्या होगा कि इससे सर कंपनी का बिजनेस मॉडल चेंज होगा, रिस्क घट जाएगा। और वैसे भी सर स्टॉक पचास परसेंट की गिरावट पर देखने को मिला, स्टॉक ऑलमोस्ट देख लीजिए चार हज़ार रुपये के लेवल पर गया था सर, चार हज़ार रुपये के लेवल पे जाने की कोशिश किया था, देख लीजिए। और आज आपको स्टॉक मिला केवल दो हज़ार रुपये के आजू बाजू। तो सर ऐसे ही पचास परसेंट गिरावट पर देखने को मिल रहा, तो रिस्क फिफ्टी परसेंट कम हो चुका है। ये मत बोलिएगा गलती से कि सर स्टॉक पचास परसेंट गिरा हुआ, बोलने का तरीका बदल दो सर, याद रखिएगा। अब जैसे देखिए मैं आपको समझाता हूँ सर, अब जैसे मान लेते हैं सर ये हमारा देश का बॉर्डर है, अब हमारे यहाँ पर सर कोई जवान खड़ा है, ठीक है। अब सर इसको मान लेते हैं आतंकवादियों ने मार दिया, तो आप क्या बोलोगे, ये आदमी मर गया ऐसे बोलोगे सर? नहीं, देश के लिए सर इन्होंने अपनी कुर्बानी दी, शहीद हो गए, है कि नहीं है सर? अगर मान लेते हैं देश के अंदर कोई गलत काम करते हुए मर गया तो, तो क्या बोलते हैं उसे, फिर उसको फांसी लगाया गया, मतलब उसको मारा गया। समझो भाई ये इंसान जब मरता तो इसको इज्जत दी जाती है, पूछो क्यों? क्योंकि सर इसने अपनी जान की परवाह किए बिना देश को बचाने की कोशिश किया सर इसने, बात समझ में। और इसने सर ये जो क्रिमिनल होता है वो क्या करता है, अपनी जान को बचाने के लिए दूसरों को मारने की कोशिश करता है। दोनों में जाती है सर जान ही, दोनों में जाती है जान ही, लेकिन तरीका अलग रहता है। उसी तरीके से सर स्टॉक यहाँ पर पचास परसेंट गिरा हुआ है, तो आप बोल सकते हो कि पचास परसेंट गिरा हुआ है या फिर फिफ्टी परसेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुआ है सर। आप बोलने का तरीका आपका है, अगर बिजनेस स्टडी करोगे तो बोलने का तरीका बदल जाएगा, चीज़ों को एनालाइज करोगे, सीखोगे, समझोगे तो होगा। मैं तो सीखता हूँ, समझता है, एनालाइज भी करता हूँ सर, टाइम लगता है, बाकी आपकी मर्जी है सर आप क्या बोलना चाहते हो, ठीक है। और कुछ गलती हो गई होगी एग्जाम्पल देने में तो माफ़ कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम्पल मैंने देने की कोशिश की ताकि आपको समझ में आए। उसके बाद सर विप्रो, विप्रो के सर देखिए क्वार्टर वन के जो रिजल्ट आया ना कुछ खास नहीं है, खास का मतलब सर एकदम नॉर्मल है, गलत भी नहीं है, खराब भी नहीं है, लेकिन नॉर्मल है सर। कहने का मतलब जिस तरीके से सर टीसीएस, इन्फोसिस ने परफॉर्म करके दिखाए हैं तो सर विप्रो का भी उम्मीद किया जा रहा था कि अच्छा हो, लेकिन आज टेक्निकल प्रॉब्लम देखने की वजह से सर सारे जगह गिरावट देखने को मिला, तो ये समझ लीजिए कि इसकी वजह से भी गिरावट देखने को मिला। लेकिन हाँ आज विप्रो का रिजल्ट आया, लेकिन रिजल्ट खराब नहीं है सर, यहाँ देख लीजिए बताया जा रहा रिजल्ट सर इनका जो है ठीक ही ठाक आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर अभी तक आया नहीं है यहाँ पर डेटा, लेकिन जो भी एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है ये कल तक आ जाएगा, लेकिन एकदम नॉर्मल है सर मेरे हिसाब से। उसके बाद देख सकते हो अदानी पोर्ट, अदानी पोर्ट अगर आप देखोगे तो सर इतने गिरावट में भी देखो खबर क्या आया है, हाँ बाईस घंटे पहले खबर क्या है देख सकते हो, अदानी पोर्ट को सर यहाँ देख सकते हो रेटिंग जो है अपग्रेड कर दिया गया है। इसके रेटिंग को सर बढ़ा दिया गया और टारगेट भी बढ़ा दिया गया। सोचिए क्यों रेटिंग को बढ़ा दिया गया सर गिरा, गिरते बाजार में, जबकि अगर देखेंगे तो ये भी ऑल टाइम हाई पे है, क्योंकि सर ये नहीं देखा जाता कि स्टॉक गिर रहा है ये ऑल टाइम हाई पे है, कंपनी का बिजनेस देखा जाता। अदानी पोर्ट, जेएसडब्ल्यू पोर्ट, केवल दो ही पोर्ट है जो इंडिया के अंदर सर मोनोपोली टाइप का जो है काम करता हुआ नजर आ रहा है सर। तो इस पर भी आप चाहो तो नजर रख सकते हो। हैवेल्स सर, हैवेल्स कंपनी है, कितने सारे मल्टीपल प्रोडक्ट बनाती है सर हैवेल्स। मतलब आज जो पाँच परसेंट गिरावट देखने को मिला और पिछले पाँच दिन में से जो गिरावट देखने को मिला, ये तो सर मेरे लिए बुरी खबर है। क्यों? क्योंकि सर पाँच दस परसेंट की गिरावट में मैं आपको क्या बोल पाऊंगा। नाइन्टी थ्री थाउजेंड परसेंट तक का सर इसने रिटर्न निकाल के दिया। कभी कभी ऐसा टाइम आ जाता है जो पाँच पाँच साल चलता ही नहीं है सर ये स्टॉक, देख लीजिए दो साल तीन साल ये चलता ही नहीं है, कभी कभी ऐसा भी टाइम आ जाता है, तो हमें लंबा टाइम देना होगा सर। और कभी कभी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल जाती है सर, जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हुआ था पच्चीस पचास परसेंट का गिरावट यहाँ पर देखने को मिला, हमें पता नहीं चल पा रहा, ठीक है, सेवनटीन परसेंट तक का आपको गिरावट तो देखा। फिर यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लगभग एटी परसेंट का गिरावट देखने को मिला, फिर यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिला सर, लगभग ये भी देखने को मिला थर्टी सिक्स परसेंट। अब यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिला सर। गिरावट अच्छे हैं बोलते हैं ना सर, एक, एक एडवर्टाइज आता है जिसमें बोला जाता है दाग अच्छी है, उसी तरीके से सर गिरावट अच्छी है। हैवेल्स का रिजल्ट भी नॉर्मल था, कुछ ख़राब नहीं था, रिजल्ट नॉर्मल था, कंपनी बहुत अच्छी है सर, और कंपनी ने काफ़ी बड़ा पैसा खर्च किया है सर एसी बनाने के लिए। एसी बनाने के लिए कंपनी ने बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया है, जिस तरीके से सर लगभग जो पचास डिग्री पचपन डिग्री सर कहाँ से कहाँ गर्मी पहुँच जा रही है, इस वजह से सर इन कंपनी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। ठीक ठाक था रिजल्ट, लेकिन इस टाइप के अगर स्टॉक में गिरावट होता है तो लंबे समय के जितने भी खिलाड़ी होते हैं सर उनको कुछ टेंशन नहीं होता और वो लोग सर पैसा बनाकर ही जाते हैं। बाकी ये कोई रिकमेंडेशन एडवाइस या टिप्स वगैरह नहीं है सर, एक तरीके का जानकारी है, ठीक है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में कल के डेट में भी गिरावट देखने को मिले। कल का डेट में आप सैटरडे संडे मत समझ जाइएगा सर, Market का कल मतलब नेक्स्ट वर्किंग डे, ठीक है। और अगर stockmarket में नहीं हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर demat account बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया जा रहा है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में सर।